Hello and welcome to our YouTube channel cook with Prem Lata. आज की इस वीडियो में हम शेयर करने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी की recipe. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आ जाए तो इस वीडियो पे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड इस वीडियो में हम आपको ये सब्ज़ी की recipe बताने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Let's get started. And अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलें। तो ये ना तीन चीज़ों का मिक्सचर है। ये है हरा ह, hara moong एंड kala Chana एंड chana dal. फिर से रिपीट करती हूँ, हरा मूंग, kala Chana और chana dal. तो ये तीन चीज़ों को आपको अच्छे तरीके से धो के रात भर भिगाना है या फिर छः घंटे भिगाना है और फिर ना एक सीटी लगाते तक आपको पकाना है। ज़्यादा नहीं पकाइएगा, दो सीटी मत लगा दीजिएगा वरना ये पूरा खिचड़ी बन जाएगा। तो इसके अंदर हम थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। ध्यान रखिएगा हम सब्ज़ी बनाते समय भी नमक डालेंगे तो इसमें ज़्यादा नमक ना डालें। अब हम एक कढ़ाई में सीटी लग चुकी है, अब हम एक कढ़ाई में तेल डालेंगे और तेल में थोड़ा सा प्याज डाल देंगे। इस कढ़ाई में हमने पहले थोड़ा सा सब्ज़ी बनाया था, ज़्यादा गंदा नहीं है, इसी वजह से हम फिर से इसमें सब्ज़ी बना रहे हैं। एंड इसके अंदर हम डाल देंगे जीरा, जो कि हम पहले डालना भूल गए थे, इसी वजह से हम इस वक्त डाल देंगे। वैसे कुछ प्रॉब्लम नहीं होता, अगर पहले डालना भूल जाओ तो बाद में भी आप डाल सकते हो। वैसे अगर आप को ये वीडियो पसंद आएगा तो मैं फिर से रिपीट करती हूँ, आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड अब हम इसके अंदर डालेंगे अपना सिग्नेचर मिक्सचर, मैं आ, मेरा मतलब है टमाटर, अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट, क्योंकि हम हमेशा हर एक सब्ज़ी में यही पेस्ट यूज़ करते हैं। अगर आप आ, को पेस्ट नहीं यूज़ करना तो आप टमाटर को डाइस करके यूज़ कर सकते हो। हरी मिर्च, अदरक और लहसुन को स्टार्टिंग में जो है आप ऐसे ही कट करके, छोटे-छोटे कट करके यूज़ कर सकते हो, या मिर्ची को चीरा लगा के यूज़ कर सकते हो, मर्ज़ी आपकी है। अगर आपको ऐसे पेस्ट नहीं बनाना तो आप ऐसे कट करके डाल दो, और अगर आपको कट नहीं करना तो आप पेस्ट बना दो। और अगर आपके घर में बच्चे हैं तो वो टमाटर आसानी से खा लेंगे इस वजह से। एंड फ्लेम हमारा हाई पे है और नमक हम फिर से डालेंगे। इस बार ये आप ध्यान से नमक डालिएगा क्योंकि हमने पहले थोड़ा सा नमक ऑलरेडी डाल दिया है, तो इस समय आप ज़्यादा नमक बहुत ज़्यादा ना डाल दीजिए। और थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे, हल्दी यानी कि टर्मरिक सभी को पता होता है। और इन सभी चीज़ों को आप अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए। फिर हम इसके अंदर थोड़ा सा सब्ज़ी मसाला भी डाल रहे हैं, जो हमने मेंशन नहीं किया था मगर हम डाल रहे हैं यहाँ पे सब्ज़ी मसाला, ज़्यादा नहीं, दो चम्मच, डेढ़ दो चम्मच। और ये सब्ज़ी आप एक बार ही ट्राई करना, मेरे को नहीं लगता आपने ट्राई किया होगा। अगर आप एक बार ही ट्राई करोगे तो आपको ये बहुत पसंद आएगा, तो ज़रूर से ट्राई करना और हमें कमेंट्स में बताना कि आपको कैसा लगा। और बहुत दिन से मैं वीडियोस में वॉइस ओवर नहीं कर रही थी तो मैं आपसे कर रही हूँ। और इन, इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। और ये है हमारी ग्रेवी कह सकते हो, जिसमें हम बाकी की सब्जियाँ डाल के अपनी सब्ज़ी बनाएंगे, रेडी करेंगे। तो अभी आप इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए और टमाटर अच्छे से हमारा ऑलमोस्ट पक चुका है, फ्लेम हमारी हाई पे है, ठीक है। एंड then हमने जो सीटी लगाया था ना, इसको हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो ज़्यादा नहीं, मैंने फिर से रिपीट किया है कि आपको सिर्फ एक ही सीटी लगाना है, वरना इसका खिचड़ी बन जाएगा, पूरा मैश हो जाएगा। तो आपको इसका सिर्फ एक ही सीटी लगाना है, इसमें ऐड करना है और थोड़ा सा उबालना है, ज़्यादा मत उबालना है। और ये दिखने से ही बहुत अच्छा दिख रहा है, तो टेस्ट में तो अच्छा होना ही है। तो इसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, इसी वजह से ना वीडियो बहुत शॉर्ट बनी है। ये अच्छे तरीके से उबल रहा है, आप देख सकते हो ये उबल चुका है। अब हम इसके अंदर धनिया डाल लेंगे। तो ज़्यादा नहीं डाला है हमने इसके अंदर धनिया, थोड़ा सा ही डाला है, एकदम बारीक चॉप करके डाला है मगर, और अच्छे से धो के आप इसको ज़रूर से एक बार ट्राई करिएगा। आप इसको चावल रोटी किसी भी चीज़ के साथ खाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो पे लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much for watching this video and bye bye.